Hey guys, welcome back to tech FC. दोस्तों, हम सभी के साथ कभी ना कभी ऐसा ज़रूर होता है कि जब आपको किसी काम के लिए घर से बाहर जाना होता है और घर से निकलने के ठीक आधे घंटे पहले आपको याद आता है कि आप अपना फ़ोन चार्ज करना तो भूल ही गए और आपके फ़ोन की बैटरी सिर्फ 20% रह चुकी है और अब आप अपने फ़ोन की बैटरी को इंक्रीज करने के लिए अपने मोबाइल को चार्ज करने में जुट जाते हैं और दोस्तों इतने कम समय में वो 45% तक चार्ज नहीं हो पाता। सो दोस्तों, ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी टिप्स एंड Tricks लेकर आया हूं जिन्हें यूज करने के बाद आप अपने मोबाइल को कम समय में ज्यादा से ज्यादा चार्ज कर पाएंगे। So without any further delay let's begin. So tip number one, switch off the phone. आपके फोन की बैटरी बहुत तेजी से चार्ज हो रही है जब आपका फोन स्विच ऑफ रहेगा, क्योंकि इससे आपके फोन की किसी भी टाइप की एनर्जी जो है वो वेस्ट नहीं होगी। अब आपका फोन किसी टाइप के सिग्नल को रिसीव नहीं कर रहा है और ना ही सेंड कर रहा है और ना ही आपके मोबाइल फोन की स्क्रीन ऑन और ऑफ हो रही है। इस वजह से आपकी फोन की बैटरी बहुत तेजी के साथ चार्ज हो रही है। दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि मैं मोबाइल फोन ऑफ भी ना करूं और मेरा मोबाइल भी जल्दी चार्ज हो जाए, तो अब आप हमेशा के अननेसेसरी फीचर्स जैसे वाईफाई, ब्लूटूथ, एनएफसी इस तरह के सभी फीचर्स को बंद कर दें, क्योंकि बिना मतलब ही आपकी बैटरी को ये कंज्यूम करते रहते हैं। और इसके साथ ही अगर आप पावर सेविंग मोड अगर ऑन कर दें, आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड पर डालकर उसका वाइब्रेशन भी ऑफ कर दें, जो कि सिर्फ आपकी फ़ोन की बैटरी ही नहीं बचाएगा बल्कि चार्जिंग स्पीड को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर देगा। फ़ोन स्विच ऑफ नहीं कर सकते हैं तो अगर संभव हो सके तो आप फ़ोन को Airplane Mode पर डाल दीजिए। दोस्तों, जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज करें तो सबसे पहले अपने फ़ोन में Airplane फ्लाइट मोड ऑन कर दें, जिससे कि आपका फ़ोन सारे कम्युनिकेशन चैनल से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। आपकी सिम काम करना बंद कर देगी, जिससे कि आपका फ़ोन नेटवर्क में सिग्नल सेंड और रिसीव करना बंद कर देगा और नेटवर्क से कनेक्ट होने के लिए जो बैटरी कंज्यूम हो रही थी वो भी पूरी तरह से बंद हो जाएगी और आपका फ़ोन जल्दी चार्ज होने के लिए जल्दी जल्दी तैयार हो जाएगा। दोस्तों, फ़ोन को Airplane Mode पर डालने का एक फ़ायदा और भी है। अब आपका दोस्त जो बार-बार फ़ोन करके आपसे पैसे मांग रहा था उसके फ़ोन आना बंद हो जाएंगे और आप कुछ देर के लिए सही से चैन से सांस ले पाएंगे। हमारी अगली ट्रिक है चार्ज मोड को इनेबल करना। भैया, चार्ज मोड को इनेबल करने के लिए सबसे पहले हमको सेटिंग में जाना पड़ेगा। इसके बाद अबाउट डिवाइस में जाकर बिल्ड नंबर पर सेवन टू एट टाइम्स टैप करना है, जिसके आप, जिससे कि आप आपके फ़ोन का डेवलपर ऑप्शन को चालू कर लेंगे। और इसके डेवलपर ऑप्शन में जाकर आपको यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन ढूंढना है और यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन में जाकर एक्यूरेट चार्जिंग मोड टाइप करना है। बस इतनी सी सेटिंग के बाद चार्ज मोड इनेबल हो जाएगा और आप फ़ोन की चार्जिंग स्पीड को ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर पाएंगे। अगर आप अपना फ़ोन लैपटॉप में यूएसबी केबल अटैच करके चार्ज करते हैं तो दोस्तों आपका फ़ोन चार्ज तो होगा लेकिन वहाँ दुगना टाइम कंज्यूम कर लेगा, क्योंकि लैपटॉप के थ्रू आपके मोबाइल में इतनी पावर सप्लाई नहीं होगी जितनी कि नॉर्मल पावर एडाप्टर में होती है। मान लीजिए अगर पावर एडाप्टर से वन एम्पियर तक की पावर सप्लाई मिलती है तो लैपटॉप के थ्रू आपके मोबाइल को सिर्फ पॉइंट फाइव एम्पियर तक की ही पावर सप्लाई मिल पाएगी। और जहां तक आपका फ़ोन एक घंटे में फुल चार्ज होता था, वहां आपके फ़ोन को पूरा चार्ज होने में लगभग दो घंटे लगेंगे। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि आप अपने फोन को लैपटॉप के थ्रू या डेस्कटॉप के थ्रू कभी चार्ज ना करें।
फ़ोन के बैक कवर तो वैसे फ़ोन की सेफ्टी प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं, लेकिन यही बैक कवर फ़ोन की चार्जिंग स्पीड का काम करने से कभी पीछे नहीं हटते, क्योंकि ये फ़ोन के इस बैटरी के टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। इसलिए जब आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो इसका बैक कवर हटाएंगे, तब आपके फ़ोन की चार्जिंग स्पीड डेफिनेटली बढ़ जाएगी, क्योंकि आजकल फ़ोन में यूज़ होने वाली लिथियम आयन बैटरीज जब कूल होती है तो वो तेज़ी से चार्ज होती है, और अगर वो हीट होना स्टार्ट होती है तो उनका चार्जिंग लेवल भी डाउन हो जाता है। अक्सर कहते हैं कि महंगा रोए एक बार और सस्ता रोए बार बार। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम अक्सर अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए किसी भी शॉप से कोई सा भी घटिया सा फालतू वाला चार्जर ले आते हैं, जो कि हमारे फ़ोन की सिर्फ चार्जिंग स्पीड को नहीं बिगाड़ता बल्कि हमारे फ़ोन की बैटरी को डैमेज भी कर देता है। इसलिए मेक श्योर जब भी आप अपना फ़ोन चार्ज करें तो वह चार्जर ब्रांडेड हो, क्योंकि ब्रांडेड चार्जर आपके फ़ोन की चार्जिंग स्पीड नहीं बढ़ाते बल्कि फ़ोन की बैटरी लाइफ को इंक्रीज करते हैं। वह आपके फ़ोन की चार्जिंग स्पीड को डेफिनेटली इंक्रीज कर देगी। दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, और अगर आपको इस तरह की और भी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक जाननी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक।